चत्रा टाटी सिल्वे चत्रा बस्ती बंडा टोली है और मेरा नाम सक्स्वती देवी है मेरा जमीन का है क्या हुआ उसमें हम अंगरा ब्लोक मेरा पढ़ता है और मेरा वस्ती तो है चत्रा जिसमें मेरा खाता नमबर 226 फ्लोट नमबर 20 और रगबाद 213वे उसमें आज से कम से कम 45-46 सल पहले सरकार के द्वारा बंदवस्त किया गया था मेरे ससूर के नाम से स्वर्गय दसरत मातों के नाम से जिसमें मकान मेरा पुराना बना हुआ था मिटी का और चिनित भी किया हुआ था उसमें लेकिन मेरे ससूर डेट कर गए तो हम लोग का इस्तिती थोड़ा दैनिय हो गया जिसके कारण हम लोग कुछ दिन तो कुछ नहीं कर पाए पहले खेतिवारी और घर तो था ही मेरा लेकिन बाद में जब हम घर बनाना सुचे कि घर बनाएंगे नए सिरे से तो हम पुराना मकान हम को तोड़े तो जब हम बनाना शुरू किए तो अगल बगल के लोग जो कि उसी जमीन में रह रहा है वह नहीं आख गई एस जमीन में हमेशा स्यों को दबहरा बोले जाता है कि चार-पाँच आदमें के नम बनुबस्त है। तो ठीक है बनुबस्त है जितने आद्मीयों क करते हैं और लाम बार वारे उन्टी के आगाूद को से चीछीए अगर को आज भी करते हैं हमको मतलब नहीं कितना है नहीं है बस हमको 30-30 मिल के बंदोबस्त है हमको 30-30 मिल से मतलब है हमको और नहीं और हम यह जेक पर एक बार यह मुज़ने और क्या गलत हो रहा है सही चीज के मापी हो और मेरे साथ सही इंसाफ है बार-बार हमको जब-जब हम सोचते हैं उसमें घर बनाएंगे हम बहुत सारा उसमें पत्थाल बालो इटा गीती सब गिरा के रखे हुए हैं लेकिन वह सब आधा हो चुका सब चोरी होते जा रहा है इसी परपस से हम अपना CCTV कैम हम सपे हुए हो है जब हम घर बनाटे है तो हम को कर दिया जाता है यह कम सोनुख करना चाहते है तो हम को नोटिस कर दिया जाता और उसान, बीच में आगला हमाडम, मि काम कर रहे हैं जिसका कोई परमान नहीं है कर वामि कि मेरे दस से पंद्रा और अवरत उसी जमीन में हैं उसी लोग को पता नहीं वो लोग किसके थुरूपे आता हम नहीं जानते हैं लेकिन वोलो का कहना है कि यह जमीन तुमको नहीं करने देंगे आखिर क्यों कहती है और जब न तब मार्पिट पे उतर जाती हैं जब भी कुछ होता ह कुछ नहीं होता है कि हम जम सालिटे हैं कि कि भी को किया जा रहा है ना लुपने के परकास सब है उसके पीछे नाम तो देखिए अवरत लोग आती है न तू लोग बताएगी कि क्यों रोकती है हमको रोका जाता है हमें साब बोलती है कि इतना पैसा लगए इतना पैसा लगेगा पैसा कितना लगेगा अक्यों दे हम कि लखना नेंवल के लिए लेकिन उससे प्लाओं ज्सका इब ऊपनाईंती हैं टिसका कोई परमान नहीं है उड़क बना रहा है तो हम को हम भी गर भन बना स्यूंस करता है उसमें लिखा हुआ है उसमें कि आप अप यह हम अतिक्रमन यह है कहां जो हम अटा कैसे जुद्ध कि लिए नाम से कठता है कि अभी भी देखिए अभी भी 2023 तक मेरे पास रसीव है उनका कहना है कि आप दूसरे जगह जाईए आप उस जमीन को छोड़ दीजिए तो बेक्तिकत हम क्यों छोड़े और पूरे जमीन का दो एकर तिन डिसमील का मेरे ही नाम से नोटीस होता है जबकि उसमें और बंदोबस्त आदमी है सब को नोटीस होना चाहिए तो मेरे नाम से होता है और हमको बर्गला दिया जाता है तो क्या यह पर गौर्मेंट प्रोजेक्ट है कुछ बनाया गया है वहां पर कुछ सरकारी किया यह अदिग्रण कुछ किया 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 है तो देखिए उसमें जैसे जितना लोगों का बंदोबस्त है सब मुथ भणा रहे है तो हम भी बनाना चाहिं दूर में था मेरा त्वी बंते तक हुआ और यह यह से श्चारकार कुए था लेकिन मेरे नाम से हम लोग प्रसाशन से यही सहुख चकते हैं कि हम लोग के साथ नया हो और हम लोग को मानसिक प्रतना से दूर रखें जो बार-बार हमको मानसिक ट्रोचर जो किया जाता है करके उस से और नाम मैं जाते हैं मेरा अंगड़ा पर खंड परता है वह बहुत दिकत है बुला जाता है कि जमीन सरकार जो देती है तो क्यों देती है जिनका जमीन सटा हुआ रहता है लेकिन अगला बेच रहा है नाम भी हम बताएंगे जैपाल हजाम नाम है जैपाल हजाम नाम है सरपच है हम लोग गाउं का एक बादे तीन-चार बाद जीता है बस राजनितिक खेलता है जब जब अभी बहुत आ रहा है बहुत आ गया है अभी लेडिस लोग को जुटाता है ताकि विदायक राजेस कच्छप लोग सब मिला हुआ है अभी फिला लिए हम लोग का इस छोटा सा ममला को नियाले में अथी में कब बलते हैं विदान सभा में बुला गया है उस लोग बहुत खुशत है मिठा उठा खा रहते हैं कि मेरा काम हो गया आज से नहीं हमको लगता है 15-20 साल से लगे हुए हैं जब जब हम माल गिराते हैं जबकि उस जमीन में हम लोग कुछ ही नहीं करते हैं खाली मेट्रियल गिराते हैं मेट्रियल भी गिराने नहीं देत जबकि मेरा कागज देखिए सब कागज है इसकुल का जमीन निकाले हैं इसकुल का जमीन छे डिस्विल बताता है अधर जीरो बेठाक है जीरो बंड़ा पर चाहा कुछ जमीन का पर नहीं है